कि मैए नमस्कार दोस्तों मेर नमारी यह से जोषपु राजस्तान से आज आपके लिए मैं लेके आया हूं ई-बेस फ्लूट ई-बेस पिवेशी फ्लूट यह फ्लूट लवर की सबसे अच्छी फ्लूट होती है जो भी प्लूट बजाता है उसको सबसे ज़्यादा प्यारी यह फ्लूट लगती है चलो मैं आज आपको इसका मेजरमेंट बता दिता हूं वैल ट्यून फ्लूट है इसके अंदर मैंने 6 ह। कोई tuning hall नहीं है कि ट्यून फ्लूट है मैं आपको इसका मेजरमेंट बताता हूं कि इसकी टोटल लेंग है 77.2 cm है कि 76.2 cm इसकी टोक्तल लेंथ है हाँ ब्लोईंग होल ब्लोईंग होल आपको बारा पॉइंट नो सेंटीमिटर के रखना है ब्लोईंग होल 15.9 सेंटीमिटर अ है 12.9 सेंटीमिटर इसका first number hole 40 cm पर, first number hole 24 cm पर रखना आपको, third number, second number hole 40.9 cm, second number hole 95.9 cm, थर्ड नंबर होल नपचास पॉइंट दो सेंटिमीटर नपचास पॉइंट दो सेंटिमीटर पे इसका थर्ड नंबर होल है प्वर्थ नंबर वोल आपको 56 सेन्टीमिटर पर ना है फॉर्थ नंबर य। प्वर्थ नंबर हो अपको 58.7 सेंटीमिटर रहना है अट्थावन पॉइंट साथ सेंटीमीटर हो और चिक्स नंबर होल आपको चौछ सट पॉइंट एक सेंटीमीटर पी रखना है चौछ सट पॉइंट एक सेंटीमीटर इंफ्लूट जो होल के डायमिटर में आपको बता देता हूं ब्लॉइंग होल का डायमिटर आपको 1.1-1.1 रखना है फर्स्ट नंबर होल का डायमिटर आपको 7.5 mm रखना है सेकंद नमबर होल का 8.5 mm, थर्ड नमबर होल का 8 mm, और फर्थ नमबर होल का 8.5 mm, फिक्त नमबर होल का 9.5 mm, और दमबर होल का 7.5 mm रखना है, आपको इसकी आवास तो मैंने सुनाई दिये, शुर्में इक सारगं बजा कि बतारित नवाको कि दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे लाइप चैनल को लाइप कीजिए कि सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो अपने दोस्तों साथ ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए अगर आपको यह फ्लूट घर पर बनानी है तो आप इस मेजर्मेंट से बना सकते हैं अगर आपको यह फ्लूट मेसे चाहिए तो आप मेरे वाट्सप नमबर पर कॉंटेक कर सकते हैं मेरा वाट्सप नमबर है 9636971909 Thank You